फ्रांस में आयोजित Cannes Film Festival इस समय चर्चा का विषय बना हुआ है। ये इंटरनेशनल festival 16 मई को फ्रेंच रिवेरा में शुरू हुआ था, जो 27 मई 2023 को समाप्त होगा। यहाँ पहुँचे दुनिया भर के लोग अपने फैशन का जलवा बिखेरते हैं। इस बीच रविवार को यहाँ पहुँची एक महिला ने सबको हैरान कर दिया। दरअसल छिहत्तरवें Cannes Festival में red carpet पर एक महिला खून से लथपथ होकर पहुँची, जिसका वीडियो social media पर वायरल हो गया। दरअसल वो रूस यूक्रेन युद्ध का विरोध करने के लिए ऐसा कर रही थी। ये महिला social media पर जमकर सुर्खियाँ बटोर रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार प्रदर्शन करने वाली लड़की ने रूसी झंडे के रंग वाली ड्रेस पहनी हुई थी। एक रिपोर्ट के अनुसार महिला red carpet पर चलकर आती है, फोटोग्राफर उसकी तस्वीरें लेने लगते हैं, तभी महिला अपने ऊपर लाल रंग गिरा देती है, जिसके बाद उसे देख सब हैरान रह जाते हैं। आनन फानन में सुरक्षाकर्मी महिला को बाहर खींच कर ले जाते हैं। रिपोर्ट के अनुसार इस लड़की ने ऐसा कर यूक्रेन के प्रति अपने समर्थन को जाहिर किया है, वहीं रूस के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। गौरतलब है कि पिछले साल एक महिला ने कुछ इसी तरह का हैरान करने वाला प्रदर्शन किया था, जब एक महिला रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के आदेशों के विरोध में एक मैसेज के साथ Cannes में शामिल हुई थी। वो महिला पहले पूरे कपड़ों में red carpet पर चलकर पहुँची, उसके बाद धीरे-धीरे अपने कपड़े उतारने लगी थी। उसने अपने शरीर पर लिखा था, स्टॉप रेपिंग अस।